Subscribe कीजिए Employments Point चैनल को और पाइए गवर्नमेंट जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Employments Point में और NCL में वैकेंसी आई है टेंथ पास कैंडिडेट्स के लिए। आज हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस और Application Process के बारे में। आज हम सिर्फ दो टॉपिक पे बात करेंगे, Application Process यानी आवेदन कैसे करना है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, चयन प्रक्रिया क्या होगी, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। क्वालिफिकेशन के बारे में जानने के लिए और आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उसके लिए आप हमारा पहला वाला वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपको सबसे महत्वपूर्ण बात बता देते हैं कि कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसमें, यानी मिनिमम 55% मार्क्स मैंडेटरी हैं मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन में, यानी दसवीं में आपके 55% मार्क्स होना अनिवार्य ही है, तभी आपको वैकेंसी के लिए मान्य किया जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने हमसे पूछा था कि क्या बारहवीं के मार्क्स के बेस पर, ग्रेजुएशन के मार्क्स के बेस पर, आईटीआई के मार्क्स के बेस पर हम अप्लाई कर सकते हैं, तो इसका जवाब NCL ने दे दिया है नहीं। वो कैंडिडेट्स जिनके टेंथ में 55% मार्क्स नहीं है उनको कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में 55% मार्क्स लाना मैंडेटरी है और इसमें किसी भी प्रकार की छूट नहीं दी जाएगी। तो जिन कैंडिडेट्स के दसवीं में 55% मार्क्स हैं वही आवेदन करेंगे। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो अब बात कर लेते हैं रिटन टेस्ट की। तो रिटन टेस्ट जो होगा वो 100 अंकों का होगा और इसमें एक एडिशनल टेस्ट होगा आईटीआई लेवल का 50 अंकों का, जो कि होगा ड्रैग लाइन ऑपरेटर के लिए, पोजीशन कोड HMV 09 के लिए, बाकी सब के लिए कॉमन होगा। और जो कैंडिडेट्स ड्रैग लाइन ऑपरेटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका क्वेश्चन पेपर होगा 150 अंकों का। वही बाकी जो पोस्ट हैं 8 पोस्ट, उनके लिए होगा सिर्फ 100 अंकों का। तो एक तो आप ये क्लियर कर लीजिए कि जो ड्रैग लाइन ऑपरेटर के लिए वैकेंसी आई है आईटीआई वालों के लिए, उन, उनके लिए 150 अंक का प्रश्न पत्र आएगा, बाकी के लिए आएगा 100 अंक का। जो रिटन टेस्ट होगा उसमें 4 चॉइस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, यानी एमसीक्यू बेस्ड आएगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग नहीं है एग्जाम में। क्वेश्चन बुकलेट जो होगी वो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगी, बाईलिंगुअल होगी हिंदी में और इंग्लिश में। और जो रिटन टेस्ट होगा उसमें question related to aptitude, trade, general intelligence, mental ability और टेक्निकल टेस्ट जो होगा उसमें आपकी आईटीआई से रिलेटेड जैसे diesel mechanic, motor mechanic, fitter trade से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी जो कॉमन प्रश्न पत्र आएगा सब कैंडिडेट्स के लिए उसमें aptitude test, trade test, general intelligence, mental ability से संबंधित प्रश्न आएंगे। और जो आईटीआई वालों का आएगा उसमें डीजल मैकेनिक, मोटर मैकेनिक और फिटर ट्रेड के अलग से प्रश्न आएंगे 50 अंकों के। जो रिटन टेस्ट होगा उसके लिए डिफरेंट सेंटर्स बनाए गए हैं जो कि होंगे डिस्ट्रिक्ट सिंगरौली, जबलपुर और भोपाल जो कि एमपी में है, साथ ही डिस्ट्रिक्ट सोनभद्र, इलाहाबाद और वाराणसी जो कि यूपी में है, जो कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन 6 सेंटर बनाए गए हैं, हम आपको फिर बता देते हैं। एमपी में बनाए गए हैं सिंगरौली, जबलपुर और भोपाल। उत्तर प्रदेश में बनाए गए हैं सोनभद्र, इलाहाबाद और वाराणसी। अब बात कर लेते हैं मिनिमम कट ऑफ मार्क्स की। तो सब पोस्ट के लिए सिर्फ ड्रैगलाइन ऑपरेटर को छोड़ के सौ अंकों का प्रश्न पत्र आएगा, हम आपको बता चुके हैं। सामान्य के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है 50 और एस सी और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए है 45। वहीं ड्रैगलाइन ऑपरेटर के लिए 150 मार्क्स का आएगा। इसमें सामान्य के लिए मिनिमम कट ऑफ मार्क्स है 75 और S S T OBC non creamy layer के लिए 68 मार्क्स आपको लाने होंगे, अड़सठ अंक आपको लाने होंगे। जो रिटन टेस्ट है वो NCL की ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश किया जाएगा और जो कैंडिडेट्स सक्सेसफुली क्वालिफाई होंगे उनके मार्क्स के बेस पर मेरिट बनाते हुए उनको नोटिफाई किया जाएगा कि वो स्क्रूटनी वेरिफिकेशन के लिए आए। और जब आप फाइनली सेलेक्ट हो जाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर ही आपको सबसे पहले जिन कैंडिडेट्स ने ड्रैगलाइन ऑपरेटर के लिए विकल्प दिया हुआ है उनको बुलाया जाएगा, वो अपनी चॉइस भरेंगे और ड्रैगलाइन ऑपरेटर की वैकेंसी फुल होने के बाद कैंडिडेट्स को बाकी पोस्ट के लिए चॉइस भरनी होगी अगर उनको ड्रैगलाइन ऑपरेटर नहीं मिल पाती है तो। और जिन कैंडिडेट्स ने ड्रैगलाइन ऑपरेटर का विकल्प नहीं भरा है तो वो बाकी की आठ वैकेंसी जो हैं उनमें से अपनी वैकेंसी चूज करेंगे। लेकिन ड्रैगलाइन ऑपरेटर वालों को पहली प्रायोरिटी दी जाएगी, वो ड्रैगलाइन ऑपरेटर का चॉइस भरेंगे और अगर वो नहीं मिलती है तो वो दूसरी पोस्ट के लिए भी भर सकते हैं। बाकी पोस्ट के कैंडिडेट्स को अपनी आठ पोस्ट में से ही चुनना होगा। और जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे मेरिट में आने के बाद फाइनली सेलेक्ट होंगे, उनको NCL की किसी भी खदान में काम करना होगा और उनको कोल इंडिया लिमिटेड के अधीन किसी भी सब्सिडरी में स्थानांतरित किया जा सकता है। आपकी प्रारंभिक नियुक्ति NCL में ही होगी, लेकिन आपको कोल इंडिया लिमिटेड अगर चाहे तो किसी भी सब्सिडरी में ट्रांसफर कर सकती है। साथ ही कैंडिडेट्स को मेडिकल एग्जामिनेशन भी क्वालिफाई करना होगा, उसके बिना उनको नियुक्ति नहीं दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं आवेदन करने की। तो एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन है, आपको पता है। आप वेबसाइट W W W dot N C L C I L dot in पर जाएंगे, वहाँ कैरियर सेक्शन में रिक्रूटमेंट और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे। साथ ही अब बात कर लेते हैं फीस की। तो फीस है इसकी पाँच सौ रुपये। जी हाँ दोस्तों, पाँच सौ रुपये फीस है इसकी, जो कि स्टेट बैंक कलेक्ट के थ्रू ऑनलाइन जमा होनी है। S C S T ex serviceman और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स को कोई भी फी पे नहीं करनी है। तो इस वैकेंसी के लिए फीस है पाँच सौ रुपये। और जो स्टेप इसमें होंगे वो होंगे रजिस्ट्रेशन होगा पहले, फिर आप फीस का पेमेंट करेंगे लागू है तो फिर अप्लाई करेंगे, सबमिशन करेंगे और हार्ड कॉपी जनरेट करेंगे और उसको आप भेजेंगे general manager recruitment man power NCL को। तो इसमें पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, उसके बाद आप फीस का पेमेंट कर लेंगे, फिर आप अप्लाई करेंगे और अप्लाई में आप अपनी सारी डिटेल भरेंगे। फीस का जो पेमेंट है उसकी रसीद भी आप निकलवा लें, एस बी आई कलेक्टर जब जमा कर लें आप, और वो आप भरेंगे। अपनी सारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो भी क्वालिफिकेशन है वो सब आप भरेंगे। और जो फाइनल स्टेप है उसमें आप प्रिंट आउट निकलवाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म का, उसके साथ टेंथ की self attested copies, heavy licence की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी अगर लागू है तो, अगर आप हैवी लाइसेंस वाला भर रहे हैं तो, आईटीआई की कॉपी सेल्फ अटेस्टेड अगर आपने आईटीआई से भी फॉर्म भरा है तो, चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो कि जो फॉर्म पर चिपकाया है उससे अलग होंगे और जो फोटो है उसके पीछे आप अपना नाम और फादर्स नेम लिखेंगे। एनरोलमेंट एप्लीकेशन फीस की, यानी आप जो फीस जमा करेंगे, हम आपको बता चुके हैं, फीस जमा करते ही आप प्रिंट आउट निकलवाएंगे, वो भी लगाएंगे, और कास्ट सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड, एक्स सर्विसमैन है तो उसकी कॉपी, मूल निवास प्रमाण पत्र की जो जम्मू कश्मीर के निवासी है उनको देनी है, साथ ही आप भी लगा सकते हैं, मूल निवास प्रमाण पत्र की भी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आप लगा सकते हैं। जो इनकम्प्लीट और इनवैलिड एप्लीकेशन होंगी उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। साथ ही जिन एप्लीकेशन की हार्ड कॉपी नहीं पहुंचेगी उनको भी बाहर कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन की। जो हार्ड कॉपी आपने निकलवाई है, प्रिंट आउट आपने भरे हुए एप्लीकेशन फॉर्म का, फीस का, सारे डॉक्यूमेंट्स की सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज का, वो सब आप इस तरह भेजेंगे कि वो चौबीस दस दो हज़ार अठारह तक पहुंच जाए दिए हुए पते पर। पता हम आपको बताएंगे। साथ ही आप लिफाफे के ऊपर लिखेंगे application for the post of operator T in NCL, और ये आप रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट से ही भेजेंगे। पता है the office of general manager P slash M P and recruitment man power department, Panjare Bhawan, northern coalfield limited, headquarters, थाना मोरवा, पोस्ट सिंगरौली, डिस्ट्रिक्ट सिंगरौली, मध्य प्रदेश चार आठ छः आठ आठ नौ। ये आपका पता है। यहाँ आपको हार्ड कॉपी भेजनी है रजिस्टर्ड डाक स्पीड पोस्ट से, और इस तरह भेजनी है कि चौबीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह से पहले पहुंच जानी चाहिए। इंपॉर्टेंट डेट्स हम आपको फिर बता देते हैं। अट्ठाईस अगस्त कोई विज्ञापन जारी हुआ है, दस सितंबर से फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे। लास्ट डेट है चौबीस सितंबर, फीस जमा करने की लास्ट डेट भी चौबीस सितंबर है, और आपको हार्ड कॉपी भेजनी है चौबीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह तक, जो हमने पता बताया है उस पर। साथ ही अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप दिए गए फोन नंबर जीरो सात आठ जीरो पाँच पच्चीस पैंसठ तिहत्तर पर कॉल करके या फिर R E C T T dot N C L at the rate Gmail dot com पर मेल करके पूछ सकते हैं। और जो फ़ोन आप करेंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक करेंगे, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे को करेंगे नौ बजे से लेकर एक बजे तक। ऑफिस संडे को और हॉलीडे वाले दिन को बंद रहती है। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वैकेंसी अपडेट्स लाते रहेंगे। धन्यवाद।